कैसे हो आप सब? आप सब अच्छे होंगे, मैं विश्वास करती हूँ आप सब कहानी सुनने के लिए तैयार है। तो चलिए आज हम एक मज़ेदार कहानी सुनेंगे। एक गांव में एक धनवान व्यक्ति था, उसके पास काफ़ी सारे ज़मीन थे। उसने अपने घर के आजू बाजू उसने गार्डन रखा हुआ था, गार्डन था और उसने उसमें फार्मिंग भी वो करता था उसमें, और वो एक फार्म भी रखा था और उसमें भेड़, बकरी, गाय, ये सब, मुर्गी, ये सब वहाँ उसके पास थे। और उस गांव के बगल में एक बड़ा जंगल था और उस जंगल में काफ़ी सारे भेड़िया रहते थे उस जंगल में बहुत सारे। तो वो क्या करते हैं, रात के समय इस गांव में आकर जो गाय, बैल जो बाहर ऐसे घूम रहे होते हैं, भेड़, बकरी, छोटे छोटे भेड़, ये सबको क्या करते हैं, वो पकड़ के खा लेते हैं। ऐसा करके वो भेड़िया वो रात के समय उस गांव में आते थे। तब उस धनवान व्यक्ति के पास एक भेड़ का एक झुंड भी था और वो क्या करता था, उसको उस भेड़ियों से बचाने के लिए उसने क्या किया था, शिकारी कुत्तों को उसने पाल कर अपने पास रखा था। उसको अच्छे से ट्रेनिंग दिया था, ट्रेनिंग दिया हुआ था कि वो भेड़िया आए तो उसको मार डालने के लिए। तब जब भी वो उसको चराने के लिए लेकर जाता था तो उसके साथ वो शिकारी कुत्ते भी उस भेड़ के झुंड के साथ वो जाते थे। लेकिन फिर भी कोई ना कोई ऐसे वो भेड़िया क्या करता था, चालबाजी करके एक ना एक भेड़ को खा ही लेता था। जो भेड़ झुंड से अलग चली जाती थी, थोड़ी दूर चली जाती थी, उसको वो क्या करेगा, खा लेता था वो भेड़िया। ऐसे करके एक दो, एक ना एक, एक ना एक वो खा ही लेता था। लेकिन दूसरे सबको वो शिकारी कुत्ता क्या करता था, उसकी सुरक्षा करता था। तब एक दिन क्या हुआ, वैसे ही उन लोग उस जंगल के बाजू में वो धनवान व्यक्ति उनके भेड़ों को चराने के लिए वो लेने गया था, लेकर गया था। वहाँ पे वो भेड़ चर रहे थे। तो एक छोटा भेड़ अपनी मम्मी को अब जाकर बोलता है कि मम्मी मैं थोड़ा दूर जाकर चरता हूँ, वहाँ पे देखो वहाँ पे हरी हरी घास है, वो टेस्टी रहेगा, मैं वहाँ पे जाता हूँ करके वो बोलता है। लेकिन उसकी मम्मी बोलती कि नहीं बेटा, लेकिन ज़्यादा दूर मत जाना, यहीं पे पास में ही रहो, झुंड के साथ ही रहना, दूर मत चले जाना, दूर कर, ऐसा करके वो उनकी मम्मी बोलती है। लेकिन वो छुपके से क्या करता है, वो छोटा भेड़ दूर चले जाता है वो। और क्या हुआ, शाम हो गई और वो भेड़ को डर होने लगा कि अब मैं क्या करूँगा।
मैं अकेला फंस गया हूँ, अभी तो रात होने को है। ऐसा करके उसे बहुत ही डर हो गया और रात भी हो गई। तब एक भेड़िया उसे दिख गया और वो भेड़ बहुत ही डर गया, अब मैं क्या करूँ करके। तब वो भेड़िया आके बोलता है, तुम अकेले क्या कर रहे हो यहाँ पे इतनी रात को, तुम अपने झुंड के साथ नहीं हो? ऐसा करके वो उस भेड़ से पूछता है। तब वो शांति से खड़ा होता है। तब वो भेड़िया क्या करता है, उस भेड़ के पास जाकर बोलता है, तुम्हें तो अब सजा मिलेगी, तुम इतने रात को झुंड से दूर हो, अलग हो, अब तुम्हें इसकी सजा मिलेगी, मैं तुम्हें आज खा जाऊंगा, ऐसे करके वो बोलता है। लेकिन वो भेड़ बहुत ही डरा होता है, वो भेड़ का बच्चा बहुत ही डरा होता है। वो उसकी मम्मी के साथ रह रह के वो बहुत ही बुद्धिमान था। वो तुरंत सोचता है कि मैं क्या करूं, ऐसे करके वो सोचे एक आइडिया बनाता है और वो भेड़िया वो भेड़ बोलता है भेड़िया से कि आप मेरी आखिरी इच्छा को पूरी करोगे क्या? तब वो भेड़िया बोलता है, बोल बोल, मैं आज तेरी आखिरी इच्छा को पूरी कर देता हूँ, वैसे भी मैं तुझे आज खाने जा रहा हूँ, ऐसे करके वो भेड़िया बोलता है। तब वो भेड़ बोलता है कि मुझे आपकी आवाज़ को सुनना है, जब हम अपने झुंड में रात को जब हम सोते हैं आपकी आवाज़ आती है ना तो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है आपकी आवाज़, आप एक बार आपकी आवाज़ को निकालिए ना, ऐसे करके वो बोलता है। तब वो भेड़िया बहुत ही ऐसे घमंड में आ जाता है, ओहो मेरी आवाज़ अच्छी है, ऐसा ऐसा करके वो क्या करने लगता है, वो आवाज़ निकालने लगता है, चिल्लाता है, चिल्लाता रह, चिल्लाने लग जाता है वो। तब क्या होता है, इस भेड़िए की आवाज़ को वो शिकारी कुत्ते सुन लेते हैं। तब वो क्या करते हैं, उसकी आवाज़ को सुनकर कहाँ पे है करके वो शिकारी कुत्ते आ जाते हैं। तब वो भेड़िया डर के भागने लगता है, लेकिन वो शिकारी कुत्ते आकर उसे पकड़कर उसे पूरा काट डालते हैं, उसको पूरा इससे मार डालते हैं। तब वो भेड़ को लेकर जाके, उस भेड़ के बच्चे को लेकर जाके वो घर पे अपने मम्मी के साथ उसको पहुंचा देते हैं। तब वो भेड़ अपने बेटे से बोलती है कि देखा, तुम अभी मर जाते लेकिन बच गए हो, इसके लिए तुम मेरे बात को मानना चाहिए था, तुम्हें झुंड से अलग नहीं होना चाहिए था, ऐसे करके उसकी मम्मी उसको बताती है। तब वो बोलता है, हाँ मम्मी, अब मैं कभी अलग नहीं होऊंगा करके ऐसा वो बोलता है। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने मिला कि हमारे लिए सुरक्षा कहाँ पे है? परमेश्वर ने जो हमें एक झुंड को, पवित्र लोगों का एक जो झुंड दिया है, उसमें हमें सुरक्षा है। मसीह के अंदर मसीही लोगों के साथ हमें सुरक्षा मिलती है, है ना?
जैसा वचन कहता है सभोपदेशक चार बारह में, यदि कोई अकेले पर प्रबल हो तो हो, परंतु दो उसका सामना कर सकेंगे। जो डोरी तीन ताके से बटी हो वो जल्दी नहीं टूटती। तो हमें क्या करना है, कभी भी अलग नहीं हो जाना, क्योंकि अगर हम अलग चले जाएंगे तो क्या करेगा वो शैतान भी कैसा होता है, उसको फाड़ खाना है करके वो घूमता रहता है। जैसा वचन में लिखा है ना कि अगर हम अकेले रहेंगे तो वो हम पे प्रबल हो जाएगा, हम अकेले हम उसका सामना नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें परमेश्वर के परमेश्वर से हमें दूर नहीं होना है और उन्होंने जो झुंड हमारे लिए दिया है उनसे भी हमें दूर नहीं होना है, उनके बातों को हमें मानना है। जैसे वो भेड़ की मम्मी बोल रही थी कि दूर मत जाना, लेकिन वो फिर भी गया है ना, उनकी बात को वो नहीं माना। वैसे ही हमें भी क्या करना है, हमें जो परमेश्वर ने जो झुंड को दिया है वो क्या बोल रहे हैं हमसे, उनके बात को मानना है और उनसे हमें अलग नहीं होना है। उसी में हमारे लिए सुरक्षा है, है ना। मैं विश्वास करती हूँ कि आप सबको कहानी अच्छा लगा होगा। तो हम अगली बार मिलेंगे। बाय।